हमारी संस्कृती, हमारे संस्कार, सदा रहे हमारे संस्कार, भारत के महान ग्रंथों और कावियों का संपोन संकलन, सब्सक्राइब करें तिलक ए गंगा मैया, तेरी शरन में जो भी प्राणी आया उसका बेड़ा पार लगाया गंगा मैया, गंगा मैया ए गंगा मैया, रहर गंगे, जै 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 रहर गंगे निर्बल का बल, तेरा ये जल, अमृत जैसा सब के लिए इस में नहा के तन निर्मल हो, मन पावन हो जो इसको पिये दूबे कभी न उस पाड़ी की नया, जिसकी तू बन जाए खे वैया गंगा मैया जैरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया च्दे जै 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 जावन हो जै日 जै ज मी मुझड़ी के खे जै जै हो जै हो जै जै हभाण 스डड ला génér कर दह importantes से किर अजय कोुबधरी वा सिहा इंट किर देषकी एंट किर देषकी थे उर्लील किर द ρाँ हुआ है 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 यह यह सहिंद नहीं कर सकता है यह तुम क्या कर रहे है वा सुरेश्वर गुरुदेव मैं विनार्ष चाहता हूं और विनाष्टर कहीं रहूंगा मेरे साथ चल हुआ है गुरुदेव चल हुआ है मेरे मूँ तक आया ग्रास देवताओं ने मुझ से चीन लिया है इसका दंड देवताओं सहित तोस्त लोकों को भुगतता ही पड़ेगा जब समस्त लोक नश्ट हो जाएंगे तब शिव पुत्र की सुरक्षा करने वाला कोई नहीं बचेगा और तुम अपनी मृत्यू पर विजय प्राप्ट कर सकोगे यहीं ना अपने शिश्य को समझाइए भार्गव तो तुम हमारे खावों पर नमक्षडखना आई हो नहीं भार्गव मैं तो किसी को दुखी देखना भी नहीं चाहती हूं फिर भी आपने पक्षपाती बंगर मुझे दुखी कर दिया है नहीं वत्स बलकि तुम्हारे आसुरी बरत के कारण मैं दुखी हो गई हूं वत्स तारग तुम और भार्गव आप भी जान लीजिए कि प्रभू की बनाई इस रिष्टी को कोई नश्ट नहीं कर सकता तुम व्यर्थ प्रयास ना करो तारग ये प्रयास तुम्हें केवल पाप का भागी बना देगा और ये पाप की बढ़ती हुई नईया तुम्हारी शक्तियों को क्षिन करती रहेगी गंगे मैं तारग की शक्ति को क्षिन होने दूं अद्दब नहीं भार्गव आप तारक तारका सुर को इस प्रकार का प्रोच साहन देकर रोमित कर रहे हैं विद्यन माली और विशालाक्ष को भी आप में अपना तपुबल प्रदान किया था क्या हुआ शिफपुत्र कवद कर सके आप नहीं ना जन और मरन आपके हाथ में नहीं है भारगव इसलिए तारका सुर की शक्तियों के साथ साथ आप अपना तपुबल भी क्षीन ना कीजिए पर मात्मा की लीला जानिये और मृत्य पर विजय पाने का प्रयास छोड़ दीजिए तब ही तारका सुर तुम्हारा कयान होगा और एक बात याद रखो वत्स ये सारे आसुरी प्रयास मुझे तरित होने के लिए प्रतिबन लगा रहे हैं यदि असुरों का कल्यान चाहते हो तो ये आसुरी प्रयास बंद करो नहीं तारक तुम्हारा कल्यान हो प्रणाम महादेव आप आगई देवी आपने जो लीला रचाई थी उससे स्वयम महाज्यानी महा तपस्वी भार्ग शुक्राचार भी भ्रमित हो गए हैं उस लीला का आनन आपके मुख मंडल पर प्रति बिम्बित हो रहा हैं है एक देवी आपकी ये लीला समाप्त होई अथ्वा प्रभू लीला तो समाप्त हो गई है परनतु परन्तों क्या देवी प्रभू मैं फिर से लिला रचाना चाहती हूं वो क्यों देवी प्रभू मेरा मन अभी कुमार का वो नन्ना सा मनमोहक रूप देखना चाहता है प्रभू हमारी लिला से कुमार के बाल लिला अधिक मनमोहक मन भावन है इसलिए चाहती हूं कि पुना एक हीने से लगा लूँ हे देवी आप तो ब्रम्हान की शक्ति हैं स्वेम महा माया है आप अवश्य कोई लीला रचाइए हम भी उसका आनंद लेंगे किन्तों कहीं ऐसा नहों कि लीला रचाते रचाते आप स्वेम माया के आधिन हो जाएए कि वह अजय योद्धा विद्ध्यन माली और विशालाक्ष का तार का सुर्ग के कक्ष में स्वागत है असुरेश्वर अपने इन दोनों वीर पुत्रों का स्वागत आर्थी उतार कर कीजी कितना यश पाया है इनोंने आप ठीक के रहे हैं गुरुदेव इन्होंने तारक की मृत्यू को जीवन दान दिया है इसी लिए मैं इनका सम्मान करूंगा अवश्य करूंगा पिता श्री हम दोनों विवश थे चाप रहो कि शेव पुत्र को वश में लाकर भी विवश का इसे हुए क्या शेव पुत्र को अंत्रिक से नीचे भैंक कर दारक की मृत्यू को मृत्यू नहीं दे सकते थे आप भी तो अपने मिर्थ्य की मिर्थ्यू नहीं बन सके थे पिता श्री अधार काप्ष तुम हाँ पिता श्री आप भी तो सुर्गंगा पहुचे थे परंत शिव पुत्र का वद नहीं कर सके आप भी विवश होय थे उस समय यो राश्तार काक्ष मारी बातों से अत्मान की बू आ रही है नहीं गुरु देव यह मेरा कनिश्ट पुत्र बना मेरा अप्मान कैसे कर सकता है शमा करें पिता श्री मैं तो वास्तविक्ता बता रहा हूं वास्तविक्ता तो यह तार काक्ष कि तुम मुझसे द्रोग कर रहे हो नहीं पिता श्री मैं अपने जन्मताता से दोकida कर सकता हूं मैं तो आपका आज्यकारी पुत्र हूं आज्यकारी क्या तुम मेरी आज्य का पालन करोगे औब आज्या देखे तो देखिए अच्छा तो जाओ कि देभी गंगा से शिव पुत्र को चीन लाओ अन्यता उसका वद्ट कर दो क्यों रुक क्यों गए पिता शरी कि आपका अशिर्वाद लिये बिना मैं कैसे जा सकता हूं अब लोटूंगा तो शिव पुत्र को साथ लेकर लोटूंगा अन्य था नहीं क्या तारकाच अपना वचन पूरा कर लेगा ना रायन ना रायन प्रणाम धिवर्षी कल्यान मस्तू अब स्रिष्टी का कल्यान अवश्य संकट में है ना रायन ना रायन ना रायन तारकाच शिव पुत्र को लेने निकला है और वो अवश्य शिव पुत्र को लेकर ही आएगा अब उसे कोई नहीं रोक सकता देवेंद्र कोई नहीं क्यों दिवर्षी क्या भगवान स्वयम उस्से रोक नहीं पाएंगे वह नात ने स्वयम ही तो तारकाच को वर दिया है किस अंकट में वह स्वयम तारकाच की रक्षा करेंगे अब जब भगवान स्वयम उसकी रक्षा करेंगे तो ना रायन ना रायन वह जो चाहेगा पाएगा दिवर्षी यह वर्दान तारकाच ने पाया कैसे देवेंद्र तारकाच को कठोर तब करना पड़ा इस वर्दान को पाने के लिए आखें खुलो मैं तुम्हारी तपस्या से प्रसंद्न हुआ हूँ आखें खुलो वत्स तुम्हारे तपसे प्रसंद्न होकर मैं तुम्हों कोई वर्दान देना चाहता हूँ मांगो क्या चाहते हो आपका साक्षा कार होके अप्रभू अब कोई च्छा बाकी नहीं गहीं केवल आपकी भक्ती बनी रहें तुम्हारी विनम्रता ने हमें मोह लिया है तारकाक्षा जो मांगोंगे वही मिलेगा क्या मांगों भोले नात मुझे मुक्ति दीजेगा जब भी मुझे मृत्यू आए तो आप ही कहां तो आए तथ हास्तु आपने मुझे पर बड़े कृपा की कृपा ने धान मैं धन्य हो गया वत्स तारकाक्ष मुक्ति तो मृत्यू के पश्चाध ही मिलेगी मृत्यू आने तक जीवन सुक के लिए जो कुछ भी चाहिए वो हमसे मांग लो हे महादेग जीवन सुक तभी प्राप्थ होगा जब यह जीवन रहेगा अताप्रभु आप मेरे जीवन की रक्षा कीजी हे भक्त वच्छल कैलाश्पति है मैं तीनों लोकों में अपना अधिपत्य स्थापन करना चाहता हूं और इस कार के लिए मैं तीनों लोकों में तीन अभेद पुर बसाना चाहता हूं हे भूले नाथ हे क्रपा निधान मेरी इच्छा के विरुद कोई भी इस्त्रपुर में प्रवीश्ण ना कर सके मेरा इस्त्रपुर कहीं भी भ्रमण कर सके मेरे इस्त्रपुर के कारण सदा के लिए अजे रहूं स्रक्षित रहूं हे देवाधी देव मेरे इन त्रप्णों का कोई भेदन न कर सके कोई भी नहीं सिवाय आप के प्रभू तथास्तु यह त्रपुर है स्वर्णपुर चंद्रपुर और ताम्रपुर यह कहीं भी भ्रमण कर सकते हैं वत्स इनकी कारण तुम अजे होगी तुम्हारा कल्यान हो वत्स देवेंद्र इस प्रकार तारकाक्ष अजे हैं देवेंद्र वह देखिए तारकाच्छ आ रहा है विद्दुन माली और विशालाक्ष इन दोनों की असफलता के बाद तारका सुर्ने तारकाक्ष को कुमार कार्तिके का अभरन करने के लिए भीजा है देवेंद्र अब हमें सतर करेंना चाहिए हम सतर रहेंगे अगनीदेव हम तारकाक्ष की कोई भी चाल सफल नहीं होने देंगे हम इसका वज़ करेंगे किस पर हस रहे हो भार्गव मैं तो देवेंद्र की मूर्खता पर हस रहा हूं मूर्ख तारकाक्ष के वद्खी मिस्त्य की कलप्रा कर रहा है देवी गंगे तुम बहुत प्रसन दिखाई दे रहे हूं प्रसन तो इसलिए हूं कि मुझे साक्षातकार हुआ है प्रभू का नहीं तुम्हारे प्रभू का नहीं मुझे तो तारकाख्षी सफलता का साक्षाथकार हुआ ए कहा है आप तो महा ज्यानि है आप जानते हैं साक्षाथकार के वह सक्षनका होता है अंसक्षनका नहीं सुक्षाद कार सर्व्य शक्ति मन प्रभू की शक्ति का होता है प्रभू की प्रभू अगर यह तु आप टार काक्ष की सफलता का साक्षाद कारी वर्य जो ब्रह्मित हो सकती की raging नहीं तारकाक्ष शपणने करेवभू मत नहीं अब आपीस प्रिठेली लग गए तुक हम ये ये वस्तिता है वस्तिता देखो देखो आई कास को सफल होने से कोई नहीं लोग सथा नहीं बन्दर मिनहीं! हा! हा! अर्णक अरुण्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्ञ्टिएर्ण्ट! बन्दराओं! आर्णक भीएर्णक वोच्च वीराओं! पुच्च अर्णक वीराओं! एल झाल blur झाल मूर्ख, मूर्ख, तार काक्ष की रक्षा साक्षाद महादेव शिवशं करकर रहे हैं देवी गंगे, देवेंद्र वज्जर से तार काक्ष का खात करना चाहता है, अनुद तार काक्ष का खात महीं कर पाएगा हे शिवशंकर, मेरी रक्षा कीजिए ए शिवशंकर मेरी रक्षा कीजे, रक्षा कीजे प्रभू, रक्षा कीजे तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा मैया तेरी जै हो जै हो जै हो गंगा भैया